So hey guys welcome back to our another new blog video. और आज का जो ब्लॉग है इसमें मैं Mumbai जा रही हूँ और अभी रात के बज रहे हैं ग्यारह बज रहे हैं रात के। और ये मैंने अपना बैग पैक किया है और इसमें थोड़ा बहुत अपना सामान लिया है। रात कैसे ख़त्म हो गई पता ही नहीं चला और अभी सुबह आप मान लो कि सुबह के दस बज रहे होंगे और जो मैं Mumbai जा रही हूँ वो बाय कार जा रही हूँ। सो हमारा बहुत ही लंबा ट्रिप होने वाला है क्योंकि चौदह सौ किलोमीटर जाना और चौदह सौ किलोमीटर आना बहुत लंबा टाइम होता है। और अभी हम लोग हैं राजस्थान के अंदर और राजस्थान के अंदर पानी देखने के बाद ये जो आप देख रहे हैं एक नदी है, तो मुझे ऐसा लगा कि ओ राजस्थान के अंदर भी पानी है। लोग ऐसे ही बताते हैं कि राजस्थान में पानी नहीं है, पानी नहीं है। और अभी सुबह सुबह ना ऐसा मन सा बहुत, जितना एक्साइटमेंट और जिस तरीके से मैं निकली थी वो बहुत ही अच्छा था। बट अब बट अभी ना मेरा तबीयत थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है बिल्कुल भी, पता नहीं क्यों थोड़ा अचानक से तबीयत ख़राब हो रही है मेरी। बट मुझे Mumbai जाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वहाँ पे थोड़ा सा आ, काम है मुझे। सो uh, ये मैं किस बात के लिए हंस रही हूँ ना सच में मुझे नहीं पता क्योंकि काफ़ी पुरानी हो गई है। अभी मान लो आप एक दो वीक बाद मैं आ, इस वीडियो को एडिट कर रही हूँ, वॉइस ओवर कर रही हूँ मैं इसके ऊपर। सो नो आइडिया। और गूगल मैप पता नहीं ये कौन सी गलियों से मुझे लेकर के जा रहा है। वैसे हम लोगों को हाईवे से जाना था बट हाईवे छोड़कर ये छोड़कर ये पता नहीं कौन सा रोड पे आ गया था। बट फाइनली हम लोगों को थोड़े से दूर पे हाईवे मिलने वाला है तो हम लोगों को हाईवे मिला। और हाईवे पे uh, काफ़ी अच्छा हाईवे था क्योंकि जिस रोड से हमें गूगल मैप लेके जा रहा था वो टूटा फूटा सब था। सो, थोड़ी सी दिक्कत थी बट uh, कैसे भी करके मुझे वहाँ पहुँचना है। और मैं जिस काम से वहाँ जा रही हूँ मैं अपना काम फिनिश करूँ और फटाफट मुझे वापस भी आना है। ऐसा नहीं है कि मुझे लंबा प्लान है, मैं जिस दिन जाऊँगी नेक्स्ट डे मुझे आने का भी प्लान है। और ये जो रास्ता है ये है उदयपुर का और बहुत ही शानदार ये रास्ता है, इसलिए मैंने इसको रिकॉर्ड किया और मैंने आपको दिखाया। सो, Mumbai में मैं पहुंच गई थी, मान लो नेक्स्ट डे मैं पहुंची वहाँ पे दोपहर में, इवनिंग तक रेस्ट किया, फिर थोड़ी देर सो करके हम लोग जगे। जगने के बाद सोचा कि क्यों ना थोड़ा सा बाहर कुछ कपड़े हमें ना आयरन करवाना था जो कि आ, मैं बिना आयरन के रख ली थी बैग में, क्योंकि आ, ये प्री प्लान नहीं था, जस्ट सडनली मुझे जाना पड़ा। सो, मैंने आ, वो कपड़े सोचे कि चलो फिर इवनिंग तो हो ही गया है, बाहर थोड़ा सा कपड़े को आयरन भी करवा देंगे। सो uh, मैंने जल्दी से एक जीन्स पहना और रेडी होके मैं बाहर निकल गई। रेडी क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुई क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं लग रही थी। सो, मैं बाहर गई और हमारे साथ सुचित भी आया था क्योंकि उसको भी लेके आए थे कि चलो थोड़ा बहुत जो काम होता है वो संभाल लेता है। सो, कपड़ा हमने आयरन करवा लिया है जो सुचित ने कर रखा है। और मैं ये देख सकते हैं Mumbai की गलियाँ, मैं ज़्यादा ब्लॉग बना ही नहीं पाई क्योंकि मेरी तबीयत सच में ख़राब हो गई। मुझे बिल्कुल मज़ा ही नहीं आ रहा था कि मैं ब्लॉग बनाऊँ या फिर ये कुछ करूँ, बट थोड़ी सी चीज़ें पता नहीं मैंने कैसे रिकॉर्ड करा।
और यहाँ पे फिर मैं किसी बातों के लिए हंस रही हूँ, अब ऐसा लगता है सुचित ने कुछ मजाक किया होगा। और फाइनली जो जहाँ पे हमारे होटल थे जस्ट पास में ही एक बीच था, तो हम लोग वहाँ पे आ गए। बट यहाँ भी मुझे मज़ा नहीं आया क्योंकि एकदम अंधेरा था, कुछ पता ही नहीं चल रहा था, तो मैं बैक होटल आ गई। और उसके बाद फिर नेक्स्ट डे हम काम के लिए आ चुके थे जहाँ पे मुझे आना था। यहाँ पे कुछ काम थे जो कंप्लीट करके वापस जाना था। तो वो हमारा ब्लॉग यहीं पे ख़त्म होता है। Please like our video and subscribe our channel.